जिस देश में पुर्मोसन के लिए इंकाउंटर किये जाएं जहां सुप्रिम कोट के चार-चार मोश्चिनियर जजेद ही जन्तंत्र खत्रे में है या कहकर जन्ता से इसे बचा लेने के लिए गुहार लगाएं जहां रुजगार के नाम पर देश के बेरुजगार जुवकों से पकोड़े छन्वानी की बात की जाए मैरे नवजवारो क्या मैरििट के आधार पर नौकरी मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए आपकी ताकत के हिसाब चाहिए आपको काम मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए अगर आप होनहार है तो आपके नोकरी का आपको हग हग नहीं है लेकिन रोका कैसे जाता है नए रोजगार, नौकरियां, और नौकरियां ही नहीं, लोगों के जीवन में जो परिवरतन लाने का जो आपने वादा किया था, वो कितना पूरा हुआ है। कोई कोई जमसाय करेंगे, कमाय करेंगे, कोई रोजगार थेंगे, कोई रोजगार थेंगे, कोई रोजगार थेंगे, कोई पकोड़ी की तुपान करेंगा, कोई चाही की तुपान करेंगा, कोई अखवार बेजरे का टाम करेंगा, कोई कहें डिपोजट्य करेंगे और लेज जहां देश का राष्ट पती जलित पीछड़ों का नय पालिका में समुचित परतिनुहीत नौ होने पर चीनता जता है जहां देश का पीएम जनता से जूट बोलकर वोट ले और पूछने पर उसे जुमला बता दिया जाए अरे एक बार ये जो चोर लुतेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है ना उसने भी हम रुप्ये ले आए ना तो भी इंदुस्तान के एक जिरिवाद्वी को उस्वत में 15-20 लाख रुपय इंभी बिल जाएगा देखे ए जुमला है किसी के अकाउंट में 15 लाख रुपय कभी नहीं जाता वो उनको भी मालूम है और आपको भी मालूम है और देश की जनता को भी मालूम है वो सबको मालूम है एक भासन देने का एक तरीका है जुमला है जहां देश की 73 फीसदी संपत डगर कर एक फीसदी पुझपतियों की तीजोरियां भरे और 99 फीसदी लोग केवल 27 फीसदी संपत में गुजारा करने के लिए मज़ूर हो जाए जहां अपराधी ही अपराध का वीडियो बना करके वाइरल करे और इससे भी अधिक बड़े पैमाने पर भय और आतन का महोल काइम किया जाता रहे तो समझो कि क्या हम उसी गौतम बुद्ध और समराट असोक के भारत में भारत देश में जिन्दा हैं जो सोनी की जिन्या कहा जाता था और जहां विदेशी छातर पढ़ने आते थे अब इसके बाद हमारे आपके मन में एक सवाल जरूर उठेगा कि क्या हम जन तंत्र में रह रहे हैं या जंगल तंत्र में अच्छे दिन वाला जो वाक के हमारे गले में लटका है इसके सचा ही मैं आपको बताते हैं आप इस पर सोचिए और तेस का जुआ बर जरूर सोचिए